Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यूनिट सिक्स Diagnostic Testing। हम डिस्कस कर रहे हैं nursing foundation vol 2 bsc nursing second semester। हम डिस्कस करते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग। सिलेबस में जो मेन आपके Diagnostic Testing है या फिर कॉमन इन्वेस्टिगेशन है वो आपकी CBC, complete blood count, serum electrolyte, LFT, liver function test, lipid या फिर lipoprotein profile, serum glucose, AC, PC, haemoglobin A1C और मॉनिटर करना आपको ग्लूकोमीटर से random blood sugar, stool routine examination, urine testing, urine culture और overview radiologic and endoscopic procedure. अगर मैं बात करूँ ये सारे पॉइंट्स आपके सिलेबस में मेंशन है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो कॉमन इन्वेस्टिगेशन है। ये सारे पॉइंट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्लूकोमीटर का एक फुल प्रोसीजर है और मेरे अकॉर्डिंग अगर आपने क्लिनिकल ड्यूटी करी होगी तो आपने आरबीएस बहुत करा होगा। नेक्स्ट जो स्टूल एग्जामिनेशन और यूरिन टेस्टिंग, यूरिन कल्चर है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं यूनिट 5 में, एलिमिनेशन नीड में। अगर आपने उस वीडियो को देखा है तो आपको क्लियर है, अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ पहले उस वीडियो को देख लीजिए और इन प्रोसीजर और इन थ्योरी डेटास को अपने क्लियर कर लीजिए। आज की वीडियो में मेरा मेन फोकस रहेगा कॉमन इन्वेस्टिगेशन पे। हम स्टार्ट करते हैं कंप्लीट ब्लड काउंट से। कंप्लीट ब्लड काउंट सीबीसी एक ब्लड टेस्ट है, इसे हम लोग एवेल्युएट करते हैं हमारी हेल्थ को। ये डिटेक्ट करता है वाइड रेंज और डिसऑर्डर में, जैसे कि इन्फेक्शन, ल्यूकेमिया, अनीमिया। और, अ, blood, sorry, complete blood count में हम लोग क्या सीवियर कंपोनेंट्स देखते हैं, सेवरल कंपोनेंट्स को देखते हैं, जैसे कि रेड ब्लड सेल्स जो कि क्या कैरी करता है ऑक्सीजन। हम लोग वाइट ब्लड सेल्स को देखते हैं जो फाइट करते हैं इन्फेक्शन से। हम लोग हीमोग्लोबिन देखते हैं जो कैरी करता है प्रोटीन ऑक्सीजन में। फिर हम लोग देखते हैं हिमेटोक्रिट जो कि एक प्रोपोर्शन होता है रेड ब्लड सेल्स का, फ्लूइड कंपोनेंट होता है, या फिर आप कह सकते हो प्लाज्मा जो कि आपके ब्लड में होता है। प्लेटलेट्स जो किसमें हेल्प करता है, ब्लड क्लॉटिंग में करता है। तो कंप्लीट ब्लड क्लॉट, अ, काउंट में हम लोग वो ब्लड के सारे कंपोजिशंस को एवेल्युएट करते हैं, जिससे हमारा एक मेजर हो जाता है, जिससे हम लोगों को एक डायग्नोस मॉनिटर पता चल जाता है कि कितना हमारे ब्लड में नंबर काउंट है। नेक्स्ट फिगर 6.1 आपको सीबीसी प्रोसीजर के डायग्राम को दिखा रहा है। तो ये फिगर है, आप इस डायग्राम से देख सकते हैं। ब्लड सैम्पलिंग आपने करी होगी, आप कोई भी आर्टरी कोई भी, अ, लेते हैं तो सबसे पहले आप देखते हैं, उसके बाद में टर्निकेट करते हैं, टर्निकेट के बाद में वेन देखते हैं कौन सी वेन आपको विजुअल है, उसको क्लीन करते हैं। क्लीन करने के सिरिंज लेते हैं, सिरिंज वाइल्स के अकॉर्डिंग लेते हैं। एक वाइल में आपको टू एम एम ब्लड देना होता है। उसके बाद में आप सिरिंज उससे ब्लड लेते हैं, निकालते हैं, निकालने के बाद में वाइल्स में देते हैं। अगर आपने ब्लड सैम्पलिंग करी होगी तो उसका प्रोसीजर पता होगा, तो सेम वैसे ही करते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं जो सीबीसी टेस्ट है वो क्या क्या इंक्लूड करता है। तो सबले सबसे पहले है डब्ल्यूबीसी, वाइट ब्लड सेल्स, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट। जो वाइट ब्लड सेल्स होते हैं वो हम लोगों को किससे प्रोटेक्ट करते हैं, इन्फेक्शन से। White blood cells attract attack करते हैं और डिस्ट्रॉय करते हैं बैक्टीरिया को, वायरस को और ऐसे ऑर्गेनिज्म को जो कॉज करते हैं इन्फेक्शन को। White blood cells are bigger than red blood cells but fewer in number, मतलब कि वाइट ब्लड सेल्स ज़्यादा तो होते हैं रेड ब्लड सेल्स से, बट जो उनका नंबर है वो क्या होता है, फ्यू होता है। When a person has a bacterial infection, the number of white blood cells rises very quickly. The number of white blood cell is sometimes used to find an infection or see how the body is dealing with cancer treatment. तो इस लाइन का ये मतलब है, जब भी, भी आपको कोई भी इन्फेक्शन होता है, आपकी बॉडी में वायरस आता है, तो डब्ल्यू बी सी का काउंट डब्ल्यू बी सी का नंबर अपने आप से बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि उसको ऑर्गेनिज्म और जो भी बैक्टीरिया वायरस होता है उनके अगेंस्ट में उनको फाइट करना होता है। नेक्स्ट आपका है white blood cell types, W B C differentiate. अगर मैं बात करूँ डब्ल्यू बी सी की तो ये न्यूट्रोफिल्स, लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स में डिवाइड होते हैं। मतलब कि जो आपके डब्ल्यू बी सी है वो किसमें डिवाइड होता है, ग्रेनुलोसाइट्स में और ए ग्रेनुलोसाइट्स में। फिर फर्दर डिवाइड होता है ग्रेनुलोसाइट्स और ए ग्रेनुलोसाइट्स। तो इन सब के आपको फंक्शंस पता है कि कौन सा एलर्जिक में होता है, कौन कौन सा केमिकल रिलीज करता है, किसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है, किस इम्यून सिस्टम में करता है। तो वो सारी चीज़ आपकी किसमें आ जाएगी, डब्ल्यू ब्लड सेल्स के टाइप्स में, या फिर आप कह सकते हैं डब्ल्यू बी सी के आप डिफरेंशियल में। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं आरबीसी काउंट, मतलब कि रेड ब्लड सेल्स के काउंट। रेड ब्लड सेल आपको पता है कि ऑक्सीजन कैरी करता है लंग से पूरे बॉडी में, रेस्ट ओवर द बॉडी में। ये कैरी करता है कार्बन डाइऑक्साइड को। जब कोई भी ऑर्गन में लेके जाता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो उसको क्या, ऑर्गन को क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। वहाँ से क्या लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन या फिर कह सकते हैं रेड ब्लड सेल कैरी करता है अपने साथ में। If the RBC count is low, अगर आरबीसी का काउंट लो है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, अनीमिया कहते हैं। इस टाइम इस कंडीशन में क्या होता है, ऑक्सीजन आपकी बॉडी में इतनी ज़्यादा सप्लाई नहीं हो पाती है। अगर काउंट बहुत ही ज़्यादा है तो उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीसाइथमिया। वो कंडीशन जिसमें आरबीसी काउंट आपका बढ़ जाता है। एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो आपके आरबीसी है, मतलब कि रेड ब्लड सेल्स है, वो क्लम्प्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो ब्लड वेसल्स है वो क्या हो जाती है, ब्लॉक हो जाती हैं।
ये आपके ब्लॉक होने के कारण ही ऑफकोर्स ये बात है, जब ब्लॉक होगी तो आगे जो ऑर्गन सेल्स टिश्यूज है वहाँ पे ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं हिमेटोक्रिट एच सी टी ये पैक्ड सेल वॉल्यूम है, उसको हम लोग पी सी वी कहते हैं, मतलब कि पैक्ड सेल वॉल्यूम। ये टेस्ट मेजर करता है कितना स्पेस, कितना वॉल्यूम है हमारे रेड ब्लड सेल्स में जो कि ब्लड में रहता है। इसका वैल्यू परसेंटेज में रहता है। For example a haematocrit of thirty means thirty eight means thirty eight percent. Haematocrit और हीमोग्लोबिन वैल्यू एक मेजर टेस्ट है जो कि अनीमिया, पॉलीसिथेमिया के प्रेजेंस को बताती है। या तो आरबीसी का वैल्यू ज़्यादा होगा या तो वैल्यू क्या होगा, कम होगा। नेक्स्ट है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन आपको पता है कि एक प्रोटीन है जो आरबीसी में होता है, वो ऑक्सीजन से बाइंड करता है और रेड कलर देता है। क्यों? क्यों वो ऑक्सीजन से बाइंड करता है? क्योंकि उसको ऑक्सीजन प्रोवाइड करना होता है सेल्स टिश्यूज में, और फिर वहाँ से क्या लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेता है। रेड ब्लड सेल्स इंडिसेस, जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो थ्री इंडिसेस साइज के होते हैं, मतलब कि M C V, M C H, M C S C. इनकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। एम सी वी का होता है मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम, और जो आपका एम सी एच होता है उसका मतलब होता है मीन कॉर्पस्कुलर हीमोग्लोबिन, और जो आपका एम सी एस सी होता है उसका मीन कॉर्पस्कुलर हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन होता है। तो ये सारे फुल फॉर्म आपको पता होने चाहिए कि रेड ब्लड सेल्स में इंसिडाइज तीन होते हैं और तीनों का फुल फॉर्म क्या है। ये आप डिटेल में पढ़ेंगे जब आप टाइप्स ऑफ अनीमिया पढ़ेंगे थर्ड सेमेस्टर में एडल्ट हेल्थ नर्सिंग में। नेक्स्ट सीबीसी टेस्ट में आपका आएगा प्लेटलेट। प्लेटलेट को हम लोग थ्रोम्बोसाइट भी कहते हैं। थ्रोम्बोसाइट या फिर प्लेटलेट्स एक स्मॉलेस्ट टाइप ब्लड सेल्स होता है। एक इसका मेन रोल किसमें होता है, ब्लड क्लॉटिंग में होता है। जब ब्लीडिंग अकर्स होती है तो प्लेटलेट स्वेल या क्लम्प करके वहाँ पे प्लग बनाते हैं जिससे ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है। नेक्स्ट आपका है एम पी वी, मतलब कि मीन प्लेटलेट वॉल्यूम। ये क्या है, ये मेजर करता है एवरेज अमाउंट किसका, प्लेटलेट का। इसको हम लोग इसलिए यूज़ करते हैं जिससे जो प्लेटलेट का काउंट है उससे डायग्नोस हो सकती है कुछ डिसीजेस। जो प्लेटलेट का काउंट अगर नॉर्मल है तो आपका मीन प्लेटलेट वॉल्यूम भी हाई या लो हो सकता है। ये डिपेंड करता है सिचुएशन और डिजीज़ के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट आप टेबल देख रहे हो स्क्रीन पे, टेबल 6.1, ये normal blood value complete blood count के हैं, जिसमें आप देख रहे हो RBC, haemoglobin, haematocrit, MCV, MCH, MCHC, WBC, उसके बाद में neutrophils, neutrophil segmented, lymphocytes, monocyte, eosinophils, basophils, platelets. इसमें से आपको मेन मेन याद होने चाहिए, जैसे कि आपको हीमोग्लोबिन का पता होना चाहिए, मेल फीमेल में अलग रहता है, आरबीसीज का पता होना चाहिए और प्लेटलेट्स का पता होना चाहिए। तो ये टेबल आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ये टेबल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है डायग्नोस्टिक टेस्ट के लिए।
नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे serum electrolytes. Serum electrolytes. Electrolytes are positively and negative charge molecule called ions that are found within the body cells and extracellular fluid including blood plasma. जो हम लोग टेस्ट कराते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स का, जिसमें हम लोग क्या चेक करते हैं, सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, बाइकार्बोनेट, ये सारे हमारे किसमें मेजर होते हैं, जैसे कि किडनीज में होते हैं, एंडोक्राइन में होते हैं, एसिड बेस फंक्शन में होते हैं या फिर रीनल फंक्शंस में होते हैं। इन सारे इलेक्ट्रोलाइट्स के टेस्ट से हम लोगों को पता चल जाता है हमारी बॉडी में कौन सी फंक्शनिंग नॉर्मल नहीं है, कौन सी है। इलेक्ट्रोलाइट्स जनरली आपके कैसे होते हैं, सॉल्ट्स और मिनरल्स होते हैं, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, बाइकार्बोनेट, ये सब ब्लड में पाए जाते हैं। अगर इलेक्ट्रोलाइट में इम्बैलेंस है तो उसको डिटरमाइन करने के लिए हम लोग इलेक्ट्रोलाइट टेस्ट करते हैं, उसको हम लोग कहते हैं सीरम इलेक्ट्रोलाइट टेस्ट। मेन इसका पर्पस क्या है, पर्पस अगर मैं बताऊं तो ये हम लोग डायग्नोस्टिक या मैनेजमेंट करते हैं किसका, रेनल का, एंडोक्राइन का, एसिड बेस का, वाटर बैलेंस का और बहुत सारी अदर कंडीशंस का। पर्पस में जो मैंने अंडरलाइन करा है वो इंपॉर्टेंट लाइन है कि ये डायग्नोसिस मैनेजमेंट रेनल में, एसिड बेस वाटर बैलेंस में हेल्प करता है। ये हम डिस्कस भी कर चुके हैं। जो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट है वो डिजोल्व कार्बन डाइऑक्साइड की एक्ट टुगेदर करता है, रेजिस्ट चेंजेस किसमें, ब्लड पीएच में। तो ये इसका काम है सोडियम बाइकार्बोनेट का है। सोडियम बाइकार्बोनेट का आपको यूज आपको पता होगा क्योंकि आपने केमिस्ट्री कर रहा है, लेकिन सोडियम पोटेशियम क्लोराइड का ज़्यादा रहता है सोडियम बाइकार्बोनेट से। फिर क्या है, measurement of electrolytes. Electrolytes are measured by a process known as potentiometry. This method measures the voltage. मतलब कि ये जो मेथड है इलेक्ट्रोलाइट मेजर करने का, ये वोल्टेज को डेवलप करता है इनर और आउटर सरफेस पे। जो आयन सेलेक्टिव होते हैं वो इलेक्ट्रोड मतलब कि मेम्ब्रेन मटेरियल पे सेलेक्टिवली क्या होते हैं, मेजर्ड हो, सॉरी मेजर्ड होते हैं। This potential is measured by comparing to the potential reference electrode. जैसे कि अभी हम लोगों ने डिस्कस करा कि जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं पॉजिटिवली और नेगेटिवली होते हैं, इलेक्ट्रोपोरेसिस जैसे आपको प्रोसेस याद है सेम एज वैसे ही हम लोग इसमें करते हैं। नेक्स्ट क्या है, प्रिकॉशन। प्रिकॉशन क्या करना, जो इलेक्ट्रोलाइट्स टेस्ट है वो आपको होल ब्लड प्लाज्मा सीरम का करना होता है, इसीलिए आप उसको किससे कलेक्ट करोगे, वेन से करोगे। वेन से कलेक्ट करते वक्त आपको इलेक्ट्रोलाइट का एनालिसिस करना है। प्रिपरेशन की अगर मैं बात करूँ तो प्रिपरेशन में आपको कोई स्पेशल प्रिपरेशन नहीं करनी है। पेशेंट्स में आपको सैंपल लेना है, सैंपल के वक्त आपको कलेक्ट करने पे एट आवर की फास्टिंग करनी होती है, लेकिन किसके लिए, कैल्शियम, फॉस्फोरस और मैग्नीशियम के लिए, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। आफ्टर क्या है, जो भी कोई भी डिस्कम्फर्ट या ब्रूशिंग हो रही है, इचिंग हो रही है पंचर साइड पे, जहाँ पे भी आपने पंचर करी है वेन को, जहाँ से आपने ब्लड लिया है, तो डिजीवनेस या फेंट आ रहा है, तो आपको वहाँ पे प्रेशर अप्लाई करना है ब्लीडिंग को स्टॉप करने के लिए, और वहाँ पे वार्म पैक देना है जिससे जो पंचर साइड है वो रिलीव करे, जो डिस्कम्फर्ट है वो कन्वर्ट हो जाए कंफर्ट में। रिस्क क्या है, जो माइनर टेम्परेरी डिस्कम्फर्ट है वो कभी-कभी ब्लड टेस्ट पे कॉम्प्लिकेशंस के साथ मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करता है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसीलिए कभी भी आप चेक करें तो पहले आप पेशेंट के एसेस को ज़रूर चेक करें, पेशेंट के एग्जामिन करें और उसके बाद आप चेक करें। कंडीशन कॉन्ट्राइंडिकेशन आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट है नॉर्मल रिजल्ट्स। नॉर्मल रिजल्ट्स की बात करें, जो आपका सीरम में या फिर प्लाज्मा सोडियम है उसकी वैल्यू है 135 टू 145 मिली मोल पर लीटर। सेम पोटेशियम का है, प्लाज्मा क्लोराइड का है, स्वेट क्लोराइड का है, सीरम प्लाज्मा बाइकार्बोनेट का है, सीरम कैल्शियम का है, आयोनाइज्ड कैल्शियम का है, सीरम मैग्नीशियम का, आयोनाइज्ड मैग्नीशियम का और ऑस्मोलैरिटी है। मुझे पता है कि हर एक वैल्यू को लर्न करना डिफिकल्ट है, बट आप मेन मेन लर्न कर सकते हैं। मेन में आप सोडियम की लर्न कर लीजिए, पोटेशियम की लर्न कर लीजिए, क्लोराइड की लर्न कर लीजिए और बाइकार्बोनेट की। और ये आपकी स्क्रीन पे जो वैल्यूज दिख रही हैं वो मतलब कि बुकिश की है, आयन क्लीमेंट की बुक से, इसलिए आप इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसको रिवाइज करते रहिए जो एज अ इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि कभी कभी एमसीक्यू और वाइवा में ये पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट आपका टेस्ट है liver function test. Liver function test में हम ब्लड टेस्ट करते हैं जिससे डायग्नोस करते हैं कि ऐसी कौन सी डिजीज है या डैमेज है लीवर में। ये टेस्ट आपको सर्टेन एंजाइम्स और प्रोटीन का देता है रिजल्ट, जिसमें हम लोग चेक करते हैं लीवर में। लीवर क्या परफॉर्म करता है, नॉर्मल फंक्शन जैसे कि प्रोड्यूस करता है प्रोटीन में, क्लियर करता है बिलीरुबिन को, वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करता है, डिटॉक्सिफिकेशन। तो ये सारी चीज़ हम लोग लीवर के एसेस करते हैं, इससे हम लोगों को क्लियर हो जाता है कि लीवर फंक्शन टेस्ट में कौन सी चीज़ डिसबैलेंस है, किसको हमें बैलेंस करना है। अगर मैं बात करूँ टेस्ट में तो लीवर फंक्शन टेस्ट में हम लोग बिलीरुबिन टोटल कराते हैं, कंजुगेटेड बिलीरुबिन कराते हैं, अनकॉन्जुगेटेड भी कराते हैं, S G O T, S G P T, alkaline phosphatase, total protein, albumin and globin. इन सब की नॉर्मल रेंज आपके स्क्रीन पे दिख रही है। इन सब की नॉर्मल रेंज ऑफकोर्स ये बात लर्न करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लर्न कर सकते हैं, जैसे कि bilirubin total, alkaline phosphate, albumin and globin. Next हम डिस्कस करते हैं liver function test can be use to. हम लोग लीवर फंक्शन टेस्ट क्यों करते हैं? अब जितने भी लीवर के इन्फेक्शन है वो हमें इससे क्लियर हो जाते हैं, जैसे कि हेपेटाइटिस। हम लोग कोई भी डिजीज़ का प्रोग्रेशन को रोक सकते हैं, जैसे कि वायरल डिजीज़ है, अल्कोहलिक हेपेटाइटिस है। हम लोग सेवियरिटी ऑफ डिजीज़ का पता लगा सकते हैं। साथ ही साथ हम लोग साइड इफेक्ट्स भी देख सकते हैं कि कोई मेडिकेशन का नहीं है, क्योंकि जो आपका लीवर है वो ही जितनी भी मेडिकेशन उसका फिल्टर कौन करता है, लीवर करता है, डिटॉक्सिफिकेशन उसका वर्क है। लीवर फंक्शन टेस्ट चेक करता है सर्टेन एंजाइम्स और प्रोटीन को। लेवल कभी हायर कभी लो होता है या फिर नॉर्मल रहता है। ये इंडिकेट करता है लीवर की प्रॉब्लम से। सबसे पहले आपका है A L T, alanine transaminase. अगर आपने बायोकेमिस्ट्री में यूनिट पढ़ा होगा जिसमें हम लोगों ने क्लिनिकल एंजाइमोलॉजी में डिस्कस करा था लीवर फंक्शन टेस्ट, तो वो सब है, इसलिए हम इनको डिटेल में नहीं डिस्कस करेंगे, बट हेडिंग हेडिंग मैं आपको बता देती हूँ। Alkaline transaminase, A S T aspartate transaminase. Next आपका है ए L P alkaline phosphatase, albumin and total protein, bilirubin, G G T gamma glutamyl transferase, L D मतलब कि L lactate dehydrogenase, P T prothrombin time. इसमें रिस्क क्या है? जो ब्लड सैंपल हम लोग लीवर फंक्शन टेस्ट के लिए लेते हैं तो कभी-कभी हम लोग जो मतलब ऑफकोर्स हम लोग वेन से लेते हैं, वो मेन ब्लड टेस्ट में क्या होती है, सोरनेस या ब्रूशिंग करती है साइड पे, वो पेशेंट पे कोई सीरियस रिएक्शन करती है, इसीलिए हम लोगों को चेक करते रहना है ड्यूरिंग द टेस्ट। और आपको प्रोसीजर मेंटेन करना होता है, जो नीडल होती है वो स्मॉल ट्यूब से अटैच होती है, आपको वेन, वेन भी लेना है, वेन के साथ में आपको गॉच मतलब जो सिरिंज का होता है उस पर भी ध्यान देना है। साथ ही साथ आपको ये जरूर देखना है कि कितनी वाइल्स हैं, वाइल्स के अकॉर्डिंग आप ब्लड के लेते हैं, उसी अकॉर्डिंग आप सिरिंज को चूज करते हैं, जैसे three M L, five M L, ten M L. After test में आपको लेबोरेटरी के लिए भेजना है, उसके लिए आपको, आपको सब कुछ उसमें मेंशन करना होता है। रिजल्ट की अगर मैं बात करूँ तो नॉर्मल ब्लड टेस्ट में ए एल टी की वैल्यू है five to fifty five unit per litre, A S T की है eight to forty eight unit per litre, A L P, albumin, total protein, bilirubin, G G T, L D P T, ये सब की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए क्योंकि लीवर फंक्शन टेस्ट एक इंपॉर्टेंट टेस्ट है, ये आपके एग्जाम में आ सकता है। और साथ ही मैं बताऊं तो लीवर फंक्शन टेस्ट आपके बायोकेमिस्ट्री में है, क्लिनिकल एंजाइमोलॉजी में भी है। तो अगर आपने वहां पढ़ा तो आप वो सेम चीज़ आप फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग में लिख सकते हैं, अगर आपने यहाँ से पढ़ा तो आप वही चीज़ बायोकेमिस्ट्री में लिख सकते हैं। दोनों में सेम टॉपिक है और इम्पोर्टेंट टॉपिक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है लिपिड या फिर लिपोप्रोटीन प्रोफाइल। लिपिड टेस्ट को हम लोग रूटीनली परफॉर्म करते हैं जिससे हमारा प्लाज्मा का चेक हो। लिक्विड पार्ट जो हमारा ब्लड का होता है without the blood cells. Lipid themselves are a group of organic compound that are greasy and can not be dissolve in water. क्यों? क्योंकि वो लिपिड्स में होते हैं, फैट होता है और फैट वाटर सॉल्युबल नहीं होता है। वो किसमें डिजोल्व होता है? अल्कोहल में डिजोल्व होता है। हम लोग इसमें क्या देखते हैं? एच डी एल मतलब कि high density lipoprotein cholesterol, L D L low density lipoprotein cholesterol. Main purpose क्या होता है इस पे हम लोग टेस्ट करते हैं कि कोई भी एबनॉर्मल हाई कंसंट्रेशन या लो कंसंट्रेशन तो नहीं है, कोई स्पेसिफिक जो लिपिड है वो प्रेजेंट तो नहीं है। मेन इसमें हम लोग लिपिड प्रोफाइल में किसकी चेक करते हैं? कोलेस्ट्रॉल करते हैं, ट्राइग्लिसराइड करते हैं, एच डी एल कोलेस्ट्रॉल करते हैं, एल डी एल कोलेस्ट्रॉल करते हैं, कोलेस्ट्रॉल एल डी एल रेशियो देखते हैं। आप इसमें देख रहे हैं इसमें हाई रिस्क, बॉर्डर लाइन और डिजरेबल है। ये सारी वैल्यूज आपको मेंशन है। आप इस अकॉर्डिंग जब टेस्ट करते हैं तो इससे देख सकते हैं कि पेशेंट में हाई है कि लो है, नॉर्मल है। लिपिड प्रोफाइल या फिर लिपोप्रोटीन भी आपका बायोकेमिस्ट्री में है, लेकिन फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग में बहुत ही बेसिक सा था। जितना आपका फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग में इंपॉर्टेंट है उतना हम डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है serum glucose, A C P C, haemoglobin A one C. मतलब कि अब हम लोग जितने भी टेस्ट हैं अब हम लोग सीरम ग्लूकोज के करेंगे। Many types of glucose test exist. They can be used to eliminate blood sugar level at a given time or a longer period of time to obtain average level. So how fast the body is able to normalize.
Glucose level. Eating food, for example, lead to elevate blood sugar. It is healthy to people. Those uh, these levels quickly return to normal by a increased cellular glucose uptake, which is primarily mediated by increase in blood insulin level. Indirectly हम लोग सीरम ग्लूकोज मतलब कि अब हम लोग रैंडम ब्लड ग्लूकोज लेवल को टेस्ट करेंगे। अब रैंडम होता है, एक फास्टिंग का होता है, एक ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट होता है और एक आपका H B A one blood glucose test होता है। तो इसका हर डिफरेंट में है, मतलब कि आप स्टार्ट करेंगे जैसे सीरम ग्लूकोज आपने डेफिनेशन पढ़ ली, अब आपको क्लियर हो गया। सीरम ग्लूकोज के अंदर एक आपका टॉपिक आएगा रैंडम ब्लड ग्लूकोज लेवल, फिर आपका आएगा एक point fasting blood glucose level, एक आपका आएगा ओजीटीटी, हम लोग इसको पढ़ चुके हैं ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट, ये आपका थर्ड टॉपिक आ गया। थर्ड के बाद आपका फोर्थ आएगा, फोर्थ टॉपिक आएगा जिसको हम लोग कहेंगे H B A one C blood test. तो जो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं रैंडम ब्लड ग्लूकोज लेवल से। ये एक सैम्पल ब्लड टेस्टिंग का होता है, इसको हम लोग कभी भी ले सकते हैं क्योंकि रैंडम है तो इसमें हम लोगों को उनको फास्टिंग कराने की ज़रूरत नहीं होती है। हम लोग उनको फास्टिंग नहीं कराते हैं तो उसमें डायग्नोसिस करते हैं कि कितना उनका इंसुलिन लेवल है। कुछ नहीं, एक मशीन होती है ग्लूकोमीटर, और आपने करा होगा कि हम लोग जो इंडेक्स फिंगर होते हैं उस पर प्रिक करते हैं, ब्लड आता है, ब्लड को स्ट्रिप पे लगाते हैं और वो ग्लूकोमीटर की स्ट्रिप होती है उसमें ब्लड आता है। वैसे ही जो आपकी मशीन है वो मशीन रिजल्ट दे देती है कि कितना उसके नॉर्मल वैल्यू से हम लोग कर देते हैं। अगर ज़्यादा होता है तो हम लोग इंसुलिन इंजेक्शन देते हैं। रैंडम ब्लड ग्लूकोज लेवल और उससे आ जाता है आपकी मशीन पे, उसी को हम लोग कहते हैं रैंडम ब्लड शुगर, मतलब कि आरबीएस। आरबीएस आप लोगों ने बहुत करा होगा फर्स्ट सेम में, सेकेंड सेम की ड्यूटी लगेगी आप उसमें भी बहुत करोगे, कॉमन है हर एक वार्ड में आरबीएस। जैसे कि बीपी होता है ना, ब्लड प्रेशर, वैसे ही आपका आरबीएस होता है, रैंडम ब्लड शुगर। आप जब आईसीयू में करोगे ना तो आईसीयू में फोर चार बारी होता है, एक होता है बिफोर लंच, एक होता है आफ्टर लंच, एक होता है बिफोर डिनर, एक होता है आफ्टर डिनर। जिसको डायबिटीज़ है उसका तो हम लोग दिन में चार बारी चेक करते हैं, साथ ही साथ उसको उसी अकॉर्डिंग इंसुलिन का डोज दिया जाता है सिरिंज पे। नेक्स्ट आपका है फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज लेवल। इसमें क्या होता है, हम लोग फास्टिंग कराते हैं। आपने जब पढ़ा होगा कार्बोहाइड्रेट यूनिट्स बायोकेमिस्ट्री में, उसमें हम लोग ग्लूकोज का टेस्ट करते हैं लेकिन फास्टिंग पे। तो जो फास्टिंग का रहेगा उसमें हम लोग करते हैं। फास्टिंग कितनी रहेगी, ओवरनाइट की रहेगी। ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट, इसमें क्या होता है, फास्टिंग के साथ ही साथ हम लोग ग्लूकोज देते हैं, उसके हाफ आवर बाद, वन आवर बाद, टू आवर बाद, थ्री आवर बाद चेक करते हैं। नेक्स्ट आपका है H B A one C blood test. इसमें क्या होता है, इसको हम लोग हर दो से छः मंथ पे कराते हैं। इसमें आपको एक मशीन होती है, वो मशीन आपके रिसेंट जो एवरेज ब्लड ग्लूकोज लेवल है उसको मेजर करती है। और इसका मेजरमेंट के लिए आप उसके एक डिवाइस होती है, आप उसको इंसर्ट भी कर सकते हैं सबक्यूटेनियसली। वैसे तो सीरम ग्लूकोज लेवल हमने डिटेल में पढ़ा है बायोकेमिस्ट्री में, यूनिट कार्बोहाइड्रेट, अगर आपने उसको पढ़ा तो आपको बिल्कुल क्लियर होगा। कोई भी डाउट आप कमेंट्स बॉक्स में मेंशन करके अपने डाउट को क्लियर करिएगा। नेक्स्ट जो आप टेबल देख रहे हैं स्क्रीन पे, उसमें टेस्ट है। टेस्ट में आप नाम देख रहे हैं, चार टेस्ट अभी हम लोगों ने करे जो सीरम ग्लूकोज में है। फिर वैल्यू है, वैल्यू अलग अलग आती है, अलग अलग इसमें वैल्यू दो आती है, एक आएगी प्री डायबिटीज की, एक आएगी आपकी डायबिटीज की। फिर उसके साथ में आपको कमेंट्स मिले, जैसे कि आप देख सकते हैं रैंडम ब्लड ग्लूकोज में है, आपको फिर मिलेगा फास्टिंग प्लाज्मा ग्लूकोज में, फिर आपको मिलेगा टू आवर की प्लाज्मा ग्लूकोज में, फिर आपको मिलेगा H B A one C में। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है मॉनिटरिंग कैपिलरी ब्लड ग्लूकोज, उसको हम लोग कहते हैं ग्लूकोमीटर रैंडम ब्लड शुगर। इसमें क्या होता है, हम लोग ब्लड शुगर का टेस्ट करते हैं, जिससे हम लोग ये चेक करते हैं कि अमाउंट ऑफ ग्लूकोज कितना है आपके ब्लड में। ये चेक करता है शुगर लेवल को, आप इसको कहीं भी करा सकते हैं, हेल्थ केयर वर्कर सेंटर्स में करा सकते हैं, अपने होम में करा सकते हैं। और इसमें हम लोग मेन क्या क्या चेक क्या करते हैं, इंसुलिन हार्मोन का प्रोडक्शन जो पेनक्रियास से होता है, ब्रेकडाउन करता है शुगर को, वो ज़्यादा है कि कम है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रोसीजर की। सबसे पहले हम लोग वॉश करेंगे अपने हैंड्स को, ड्राई करेंगे, उसके बाद में हम लोग ग्लव्स वियर करेंगे। हम ये जो भी प्रोसीजर करते हैं, सबसे पहले पेशेंट को एक्सप्लेन करेंगे। एक्सप्लेन करने के बाद में जो हमारा ग्लूकोमीटर है उसको ऑन करेंगे। उसमें हम लोग टेस्ट की जो स्ट्रिप होती है उसको हम लोग ओनर के पास होती है या तो हमारे पास होती है, उसको हम लोग उसमें चेक टर्न्स में ऑटोमेटिकली इंसर्ट करेंगे। उसके बाद में जो पेशेंट है उसके फिंगर पे स्पॉट को क्लीन करेंगे। वहाँ पे फिंगर टिप पे हम लोग हम लोग को सिरिंज नीडल के थ्रू से थोड़ा सा पंचर करेंगे या प्रिक करेंगे। प्रिक करने के बाद में जहाँ पे ब्लड आएगा उस ब्लड की ड्रॉप को हम लोग स्ट्रिप पे लेंगे, टेस्ट स्ट्रिप पे। वो टेस्ट स्ट्रिप पे लेते ही हम लोग जो पेशेंट का ब्लड है फिंगर पे, वहाँ पे हम लोग कॉटन स्वैब या कॉटन पैड रख देंगे। उसके बाद में हमारी स्ट्रिप की रीडिंग आ जाएगी ग्लूकोमीटर पे। उसके बाद में स्ट्रिप को डिस्कार्ड कर देंगे, पेशेंट को कंफर्टेबल रख, पेशेंट को कंफर्टेबल फिंगर रख देंगे। उसके बाद में जो हमारा ग्लव्स है उसको डिस्कार्ड कर देंगे और जो रीडिंग है उसको लिख के डॉक्यूमेंटेशन करेंगे। आप ये डायग्राम देख रहे हैं, इसमें ग्लूकोज टेस्टिंग रूटीन है। मैं जो बता रही थी ग्लूकोमीटर, वो ये ग्लूकोमीटर आपकी डिवाइस है जो स्ट्रिप होती है हम लोग फिंगर में करते हैं और ये ब्लड को लेते हैं। सबसे पहले आपको हैंड वॉश करना है, आपको मशीन को ऐड करना, सॉरी ऑन करना है। ऑन करने के बाद में इसमें स्ट्रिप को इंसर्ट करना है, पेशेंट के फिंगर को क्लीन करना है, यहाँ पे नीडल से पिक करना है। पिक करने के बाद में आपको निडल जो आपकी स्ट्रिप है टेस्ट स्ट्रिप, वहाँ पे एक ड्रॉप ब्लड का लेना है। फिर पेशेंट के उसी फिंगर पे जहाँ पे आपने प्रिक करा है वहाँ पे आप क्या रखेंगे, कॉटन रखेंगे। वहाँ पे कॉटन रखने के बाद में इस स्ट्रिप पे रीडिंग आ जाएगा, आपको स्ट्रिप को डिस्कार्ड कर देना है। डिस्कार्ड करने के बाद में उस रीडिंग को आपको डॉक्यूमेंटेशन करना है। तो ये ग्लूकोज टेस्टिंग रूटीन है, बहुत ही सिंपल है और आपने वार्ड में ज़रूर करा होगा। नेक्स्ट क्या इक्विपमेंट्स रहते हैं। इक्विपमेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले तो मीटर रहता है, बैटरी रहती है जिसको हम लोग कहते हैं ग्लूकोमीटर। नेक्स्ट आपका रहता है टेस्ट स्ट्रिप्स। स्ट्रिप्स आगे आपके में लगी होती है, इस टाइप की जो स्ट्रिप्स होती हैं आप डायग्राम में देख रहे हो, उसको हम लोग कहते हैं टेस्ट स्ट्रिप। फिर आते हैं लेंसिंग डिवाइस। ये लेंसिंग डिवाइस होता है जो कि आगे से प्रिक कर देता है। अगर हॉस्पिटल में ये होता है तो हम लोग इससे करते हैं, नहीं तो हम लोग निडल का यूज करते हैं। फिर स्टेराइल आपका लेंसर होते हैं, कंट्रोल सॉल्यूशन होता है और कैरिंग केस होता है। तो ये इक्विपमेंट्स होते हैं जो आप यूज करते हो ब्लड शुगर टेस्टिंग में। ये अगर मैं बात करूँ मेरे हॉस्पिटल में तो कैरिंग केस मिलता है हम लोगों को, टेस्ट स्ट्रिप मिलती है, मीटर मिलता है। और हम लोगों को लैंसिंग डिवाइस अगर पेशेंट के पास है तो हम लोग यूज़ करते हैं, नहीं तो हम लोग स्ट्रिप यूज़ करते हैं उसकी जगह पे। मैंने पूरा प्रोसीजर आपको बता दिया और डायग्राम के साथ में। अभी भी आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। है एंडोस्कोपीज। एंडोस्कोपी आपके सिलेबस में मेंशन है, आपको ओवरव्यू पता होना चाहिए एंडोस्कोपी का। एंडोस्कोपी को हम लोग कहते हैं गैस्ट्रोस्कोपी। ये एक मेडिकल प्रोसीजर है जो कि अलाउ करता है आपको ऑब्जर्व करने को। क्या ऑब्जर्व करता है? बॉडी के इनसाइड में, लेकिन आप इसमें कोई भी सर्जरी परफॉर्म नहीं करते। बिना कोई भी सर्जरी के, बिना आपने कोई भी कट के आप अंदर के अंदर जितना भी बॉडी के इनसाइड का होता है उसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो। उस प्रोसीजर को कहते हैं हम लोग गैस्ट्रोस्कोपी या फिर आप कह सकते हैं एंडोस्कोपी। स्कोपी का मतलब होता है ऑब्जर्वेशन, स्टडी, और एंडो मतलब इनसाइड। आपको सिर्फ और सिर्फ ओवरव्यू मतलब आपको मतलब पता होना चाहिए, इसलिए मैंने डेफिनेशन लिख दी जिससे आपको क्लियर हो जाए कि एंडोस्कोपी या फिर गैस्ट्रोस्कोपी क्या है। नेक्स्ट टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है रेडियोलॉजिक। अगर मैं बात करूँ रेडियोलॉजिक एक ब्रांच है मेडिसिन की जो डील करती है इमेजिनरिंग टेक्नोलॉजी को, जो डायग्नोस करती है ट्रीटमेंट सॉरी डिजीज को। Radiologic is a branch of medicine that use imaging technology to diagnose and treat disease. Radiologic में जैसा आपको पता है कि x-ray, CT computed tomography, MRI magnetic resonance imaging, तो ये सारी चीज़ आपके एग्जाम्पल आ जाएंगे रेडियोलॉजी के। रेडियोलॉजिक आपके टू टाइप्स के होते हैं, एक डायग्नोस्टिक होते हैं, एक इंटरवेंशनल होती है। आपके में सिर्फ और सिर्फ सिलेबस में ओवरव्यू मेंशन है, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। आपका unit six diagnostic testing complete हो गया है, हमने थ्योरी पोर्शन पूरा कंप्लीट कर लिया। आपको कोई भी डाउट हो Diagnostic Testing यूनिट से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.